मेरे भाई कैसे हो? हाँ आप ही से पूछ रहा हूँ, सब बढ़िया? चलो आज हम लोग क्यू एन ए वीडियो करने वाले हैं। संडे है, आपका दिन है, आपके सवाल होंगे और कोशिश करेंगे आपके सवालों के जवाब देने की। अच्छा, सबसे पहले इस बार हम लोग क्या कर रहे हैं पता है? वीडियो के कमेंट सेक्शन से क्वेश्चंस हम लोगों ने उठाए हैं। इस बार मेल से भी हम लोगों ने क्वेश्चंस उठाए, आप हमें मेल करते हो और इंस्टाग्राम पर आप जो मैसेजेस करते हो वहां से भी हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस पिक किए हैं। उनमें से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होंगे उसको हम लोग पिक कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलने वाला है, बहुत कुछ सीख कर जाओगे आज की वीडियो से, तो वीडियो को पूरा देखना। और हाइट के बारे में हम लोग बात करेंगे थोड़ी देर में, आपने देख लिया होगा थंबनेल। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अच्छा, पहला सवाल पिक करें, चलिए। भाई आपको brahmacharya के लिए कहाँ से मोटिवेशन मिलती थी जब आपने स्टार्ट किया था? अच्छा देखो, मेरी जो सबसे बड़ी दिक्कत थी वो ये थी कि मुझे छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आता था। तो मैंने सोचा कि नहीं यार, इसका कुछ करना पड़ेगा, अगर नहीं किया तो बाद में बहुत दिक्कत होगी। इसलिए मैंने brahmacharya ka palan करना शुरू किया। बहुत लोगों के अलग-अलग कारण हो सकते हैं, जैसे कि किसी को बहुत ज़्यादा लत लगी हुई है अश्लील चीज़ें देखने की, गलत काम करने की। मेरी जो समस्या थी वो थी गुस्सा को लेकर। मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता था छोटी-छोटी बातों पर, और ये मेरे लिए सही नहीं था, ठीक है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना अब कुछ किया जाए इसको लेकर। तो फिर जब मैंने brahmacharya ka palan करना शुरू किया, मुझे रियलाइज हुआ कि हाँ यार, गुस्सा शांत हो रहा है, स्टेबल हो रहा है माइंड। यहां से मिली मोटिवेशन मुझे। अगला सवाल, जब घर वाले और दोस्त brahmacharya के खिलाफ हो तो क्या करें, प्लीज बताओ। अच्छा देखो, एक इंटरेस्टिंग बात आपको बताता हूं। अच्छा देखिए, मान लीजिए अगर कोई इंसान है, अच्छा मैं आपसे ही पूछता हूं, मान लीजिए कोई इंसान है जो गलत काम करता है, अश्लील चीजें करता है, उसको करना ही है, ये इतनी गलत लत लगी हुई है उसको, उसको करना ही है, ठीक है, वो फंस चुका है, उसके घर वालों को पता नहीं है, उसके दोस्त को पता नहीं है, वो निकलना चाहता है लेकिन नहीं निकल पाता। तब तो उसके घर वाले बोलने नहीं आते हैं, तब तो उसके दोस्त कुछ बोलने नहीं आते हैं, तब तो इंटरफेयर नहीं करते हैं वो कि यार ये तू क्या कर रहा है। लेकिन brahmacharya ka palan करते वक्त देखो कैसे इंटरफेयर करते हैं लोग। मैं ये नहीं बोलूंगा कि यार आप रिश्ते नाते तोड़ दो, नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। आप अपने आप से एक सवाल करें कि आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत लोग आएंगे आपको बोलेंगे कि गलत कर रहे हो, आप थोड़ा सा सवाल करें अपने आप से, अच्छा क्यों बोल रहे हैं ऐसा, क्यों बोल रहे हैं, क्या वो सच में गलत है या नहीं है? उनके कहने से क्या ये गलत हो जाएगा? उनके बोलने से क्या कोई चीज सही या गलत होगी? अपने आप से सवाल करें, आपको जवाब मिलेंगे। जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है आप वो करें। लाइफ उतनी बड़ी नहीं है, साठ साल सत्तर साल यूं निकलते हैं। तो आप जो भी करना चाहते हैं स्टार्ट करें उसको। अगला सवाल, स्टेप बाय स्टेप brahmacharya का ट्यूटोरियल चाहिए ब्रो बिगिनर्स के लिए। अच्छा, ट्यूटोरियल चाहिए। अच्छा देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा जहां पर मैंने बताया है कि बिगिनर्स किस तरह से brahmacharya ka palan कर सकते हैं। आप क्या करें, इस वीडियो के एंड होने के बाद जाकर आप देखें, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनाई है, ए टू जेड हमने कवर किया है। कुछ भी रह जाए तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कुछ भी अगर जानना है और brahmacharya को लेकर, you are most welcome, आप कमेंट कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन आपके लिए है, ठीक है। चलो आप बात करते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। भाई आपकी मॉलिक्यूलर बॉडी वाली बात बहुत इंटरेस्टिंग लगी थी, प्लीज इसको लेकर वीडियोस बनाओ। अच्छा देखो, मॉलिक्यूलर बॉडी के बारे में इनको बहुत पसंद आया था, हमने एक छोटी सी बातचीत करी थी। कुछ और बता देता हूं आपको, ठीक है, अगर आप और जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। अच्छा देखो, होता क्या है, मैं यहां पर आपको बता देता हूं। एक होता है आपका फिजिकल बॉडी, ठीक है, उसके अंदर होता है मॉलिक्यूलर बॉडी, उसके अंदर होता है इलेक्ट्रॉनिक बॉडी, और उसके अंदर होता है डिवाइन फ्रेगमेंट जो कभी नहीं मरता, ठीक है। जब हम सोते हैं तो हम मॉलिक्यूलर वर्ल्ड में जाते हैं। जो आप सपने देखते हो वो आपके मॉलिक्यूलर वर्ल्ड की उपज है, ठीक है। वहीं पर आपके पुनर्जन्म और बहुत सारे आपने जो जन्म लिए हैं पास्ट में, उनकी मेमोरीज होती है, भले ही आप उसको पकड़ पाओ या ना पकड़ पाओ, लेकिन होती है। मुझे पहले लगता था कि क्या बकवास है, ऐसा थोड़ी ना होता है, लेकिन जब मैंने स्टडी किया इसको लेकर, मुझे बहुत कुछ जानने को मिला और मैं चाहता हूं कि आप भी जानें। अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे इसको लेकर, बहुत लोग अगर डिमांड करते हैं तो इसके ऊपर हम वीडियोस बनाएंगे, है ना। और मैं चाहता हूं आप जानें इसके बारे में थोड़ा सा, क्योंकि यार बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल, brahmacharya ka palan करने से कितने दिन में हाइट बढ़ेगी, प्लीज बताओ। अगर आपके जेनेटिक्स में है हाइट तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको अच्छी खासी हाइट मिलेगी, ठीक है। और, और एक बात खास नोट कर लो, अगर मैं बोलता हूं जेनेटिक्स तो वो एक इंसान के माँ-बाप तक सीमित नहीं रहता, वो उसके भी माँ-बाप, उसके माँ-बाप, उसके भी माँ-बाप, ऐसे चलता रहता है, ठीक है। ब्रांचेस होते हैं, ठीक है, ऊपर से लेकर नीचे तक, उसके माँ-बाप, फिर उसके माँ-बाप, ऐसे करते करते बेटा, फिर उसके भी बेटा, फिर उसके भी बेटे, ऐसे करके ब्रांचेस होते हैं। अब जेनेटिकली अगर कुछ चीज़ें हैं किसी के जेनेटिक्स में उसी लाइन पर मिलती हैं तो उसकी भी हाइट वहां से हो सकती है, लेकिन डिपेंड करता है कि वो इंसान खुद को किस तरह से मेंटेन करके रखा हुआ है। अगर वो इंसान सारा दिन बैठकर कंप्यूटर में गेम खेलता है, कुछ करता नहीं है, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करता, तो वो अपने आप को चांस ही नहीं दे रहा है, अपने हाइट को बढ़ाने का एक मौका भी नहीं दे रहा वो। आप मौका दें और brahmacharya यही वो मौका आपके लिए प्रोड्यूस करके लाता है, जहां पर एक अपॉर्चुनिटी है आपके पास कि आप फुल पोटेंशियल तक जा सकें। जो भी जेनेटिक्स में है वो है, लेकिन आप brahmacharya से उन सारे पोटेंशियल्स को अनलॉक कर पाओगे। अगला सवाल, प्राइवेट पार्ट की सफाई कैसे करें ब्रो, इसके बारे में कोई नहीं बताता, वीडियो लाओ भाई इस पे। अच्छा देखो, दो चीज़ें हम कवर करेंगे। पहला नाइटफॉल, बहुत लोगों की प्रॉब्लम है, उनको ऐसा लग रहा है, और दूसरा प्राइवेट पार्ट को किस तरह से साफ करें।
ठीक है, ये दोनों चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि बहुत कम लोग इसके बारे में बात करते हैं, है ना, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, तो वीडियोस आएंगे इसके ऊपर। अगला सवाल, न्यू यूट्यूबर्स के लिए आप कुछ बताने वाले थे, वो कब तक रेडी होगा ब्रो? आप ही हेल्प कर सकते हो। न्यू यूट्यूबर्स के लिए मैंने कुछ बोला था ना, हम उस पर काम कर रहे हैं और 18-20 दिन के अंदर अंदर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा उसको लेकर। हम काम कर रहे हैं, अगर आप हमारे साथ telegram पर जुड़े हुए हैं तो आपको पता चल जाएगा उसके बारे में, और वीडियोस में भी मैं बता दूंगा, क्यू एंड ए वीडियोस जब हम करते हैं उसके बारे में बात कर लेंगे, ठीक है। ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको हेल्प करेंगी। मान लीजिए ऐसे कुछ लोग हैं जिनके पास ट्राइपॉड नहीं है, माइक्रोफोन नहीं है, ठीक है, और वो चाहते हैं कुछ करना यूट्यूब पर, लेकिन अफोर्ड नहीं कर पा रहे, कोई कारण होगा उनका जिससे वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे, क्या करें, कैसे करें, उनके पास ट्राइपॉड तक नहीं है, ठीक है। तो ऐसे लोगों के लिए खास तौर पर मैं कुछ कर रहा हूं, ठीक है, जिससे आपको हेल्प होगा। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भाई जब मैं सुबह उठता हूं तो अर्जेस आते हैं, ऐसा क्यों और इसका सॉल्यूशन क्या है? देखो, अर्जेस का कोई सॉल्यूशन उस तरह से मत खोजो क्योंकि अर्जेस आएंगे, आपको बस चैनलाइज करना है उसको। होता क्या है देखो, जब आप सुबह उठते हो तो टेस्टोस्टेरोन बढ़ा हुआ होता है क्योंकि आपने अच्छी खासी नींद ली होती है, तो टेस्टोस्टेरोन पीक पर होता है। जैसे जैसे दिन ढलता है टेस्टोस्टेरोन गिरता है, ठीक है। सुबह में बढ़ा हुआ होता है, उसके बाद धीरे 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 करके वो शाम तक वो पूरा लो हो जाता है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होते हो, काम करते हो, उस वजह से वो थोड़ा सा डाउन होने लगता है टाइम के साथ। तो इसको लेकर ज़्यादा सोचो मत। अगला सवाल, अक्टूबर चैलेंज दो भाई, बहुत एक्साइटेड हूँ जानने के लिए अगला चैलेंज क्या होगा। अच्छा देखो, इसको लेकर दो या फिर तीन दिन के अंदर अंदर एक वीडियो आएगी, और इसको लेकर वीडियो इसलिए आएगी क्योंकि थोड़ा सा आपको जानना पड़ेगा इसके बारे में। जो चैलेंज है उसको मैं शॉर्ट में नहीं बता सकता, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, एक research करना पड़ेगा आपको, और वो research क्या है वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो में, ठीक है, बने रहना। अच्छा देखो, ऐसा कुछ होगा जो आपको पल पल में इंटरेस्टिंग लगेगा। अगला सवाल, आप और ज़्यादा वीडियोस लाया करो एक दिन में क्योंकि आपको देखता हूं तो इंस्पायर होता हूं। अच्छा देखो, मैं कोशिश करता हूं मेरे भाई, ऑनेस्टली बता रहा हूं, मेरे से जितना होता है मैं करता हूं। आपको जब भी काम वासना सताए, brahmacharya लग रहा है टूटेगा, आप एक काम कर सकते हैं, हमारे चैनल पर आए, थोड़ा सा एफर्ट लगाएं और पहुंचे यहां तक। हमारी प्लेलिस्ट आपका इंतजार कर रही है, ठीक है। जब भी आपको ऐसा लगे कि अब तो टूटने ही वाला है, अब तो हो ही जाएगा, थोड़ा सा दम लगाएं और the Illuminati show channel पर आए, प्लेलिस्ट अवेलेबल है, ठीक है, कोई भी प्लेलिस्ट खोलें और चला दें, हेडफोन्स लगाएं और सुनते रहें। इससे होगा क्या, आप समझ पाओगे कि जड़ क्या है और आपको किस तरह से एक्ट करना है, ठीक है। और सबसे जरूरी बात, बहुत सारे लोग मॉलिक्यूलर बॉडी को लेकर अगर कमेंट करते हैं तो उस पर वीडियो आएंगी, बहुत जल्द आएंगी, लेकिन डिपेंड ये करता है कि कितने लोग उसको लेकर जानना चाहते हैं। आप में से कितने लोग हैं जो पीजे सर के बारे में जानते हैं, मुझे बताइएगा। ज़ेन योगा के बारे में कितने लोग जानते हैं, मुझे बताइएगा। और आपको बताते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि हम लोगों ने एक और माइलस्टोन कंप्लीट किया है। और जो लोग हमारे साथ telegram पर जुड़े हुए हैं उनको थोड़ा सा हिंट मिल गया होगा मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। और अगर आप नहीं समझ पाए तो कोई बात नहीं, इसको लेकर हम एक वीडियो जल्द लाने वाले हैं, आपको पता चल जाएगा, स्पेशल वीडियो होने वाली है। और करते रहेंगे brahmacharya ka palan, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। रुकना नहीं है हमें, पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। खुद पर ध्यान दो, दुनिया तुम पर ध्यान देगी।